एक बार आप इस तरीके से sheer khurma ki recipe बनाकर देखिए, कसम से कह रहा हूँ ये इतना टेस्टी बनता है ना कि आपके घर वाले आपसे इंप्रेस हो जाएंगे और आपसे बार बार कहेंगे कि आप ये sheer khurma उनके लिए बनाइए। तो sheer khurma को बनाने के लिए हमें यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स चाहिए। मैंने यहाँ पर आधा कप काजू, आधा कप बादाम, एक चौथाई कप पिस्ता, एक चौथाई कप खजूर, आठ से दस किशमिश और एक बड़ी चम्मच चिरौंजी का इस्तेमाल किया हुआ है। आपके पास इनमें से जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो और जो नहीं है वो उसे आप स्किप भी कर सकते हो। अब इन ड्राई फ्रूट्स को हमें आधे घंटे के लिए भिगो कर रखना है पानी के अंदर ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। मैंने यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल किया हुआ है ताकि फटाफट से सॉफ्ट हो जाए। आधे घंटे के बाद इन ड्राई फ्रूट्स को आप पानी में से बाहर निकाल लीजिए और इनको आपको रफली चॉप कर लेना है। मैंने इसको मीडियम साइज के टुकड़ों में इस तरह से लंबा लंबा कट कर लिया है। अब आपको लेनी है एक बड़ी सी कढ़ाई और इसके अंदर हम ऐड करेंगे दो लीटर जितना दूध। हो सके तो यहाँ पर फुल फैट मिल्क का इस्तेमाल करिएगा ताकि आपकी जो sheer khurma है वो एकदम रिच और क्रीमी बन सके। अब गैस को हाई फ्लेम पर रख कर हमें इस दूध को उबालना है। इस दूध को हम तब तक उबालेंगे जब तक इसकी जो क्वांटिटी है ये थोड़ी सी कम नहीं हो जाती। और जब तक हम इस दूध को उबाल रहे हैं तब तक फटाफट से अपने कमेंट्स में ये बताइए कि आप इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं और आपकी सबसे फेवरेट मिठाई कौन सी है। अब साइड पर आना मैंने थोड़ा सा केसर लिया था, तकरीबन एक चुटकी जितना केसर का मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। और इस केसर के अंदर हम थोड़ा सा गर्म दूध ऐड कर लेंगे। गर्म दूध हम इसमें इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि जो केसर है वो फटाफट से अपना कलर इसमें छोड़ दे। अभी फिलहाल हम इसको रखते हैं साइड पर और अब एक पैन में या फिर एक कढ़ाई में हमें ऐड करना है एक बड़ी चम्मच जितना घी। घी जब हल्का सा गर्म हो जाए तब जो ड्राई फ्रूट्स को हमने कट करके रखा हुआ था वो सारे ड्राई फ्रूट्स हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो ये गया इसमें बादाम, काजू, पिस्ता, किशमिश, चिरौंजी और खजूर। अब इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हमें मीडियम फ्लेम पर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए सेकना है। इन ड्राई फ्रूट्स को घी में सेकने से इसका एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है, तो ये आप ज़रूर करिएगा। और एक चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसको आपको मीडियम या फिर स्लो फ्लेम पर ही सेकना है। अगर आप इसको हाई फ्लेम पर सेकने जाओगे तो चांसेस है कि ये जल सकते हैं और फिर ड्राई फ्रूट्स का जो फ्लेवर है उतना अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए इसको मीडियम फ्लेम पर ही सेकेगा। बीच बीच में आप इसको चलाते भी रहेगा या फिर इस तरह से टॉस भी कर लीजिएगा ताकि ये जल ना जाए। चलिए इन ड्राई फ्रूट्स को सेके हुए तकरीबन दो से तीन मिनट हो चुकी है, तो गैस को आप बंद कर लीजिए और इन ड्राई फ्रूट्स को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अब उसी पैन में हम ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच इतना घी। घी जब गर्म हो जाए तब हमें इसमें वर्मीसिली यानी कि सेवैया ऐड करनी है। मैंने यहाँ पर एक छोटा पैकेट सेवैया का इस्तेमाल किया हुआ है। ये सेवैया आपको मॉल में से या फिर सुपरमार्केट में से आसानी से मिल जाएगी। सेवैया को जब आप पैन के अंदर ऐड कर रहे हो तो इसको आप तोड़ कर ऐड करिएगा ताकि आपको उसको मिक्स करने में थोड़ी सी आसानी हो। मैंने सेवैया को इसमें ऐसे ही बड़ा बड़ा ऐड कर लिया था और उसकी वजह से मुझे इसको मिक्स करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी। अब इस सेवैया को हमें स्लो फ्लेम पर तकरीबन पाँच मिनट के लिए सेकना है। इसे भी हम हाई फ्लेम पर नहीं सेकेंगे ताकि ये जल ना जाए।
ये sheer khurma खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनता है और इसको बनाना भी उतना ही सिंपल है। तो एक बार आप प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरी ये sheer khurma की रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए इस सेवैया को सेके हुए तकरीबन पाँच मिनट हो चुकी है तो इसे भी हम साइड पर निकाल देंगे। और जो दूध को हमने उबालने के लिए रखा हुआ था, वो अच्छे से उबल चुका है और इसकी जो क्वांटिटी है, ये पहले से थोड़ी सी कम हो चुकी है। तो अब जो केसर का दूध हमने साइड पर बनाकर रेडी किया हुआ था, वो केसर का दूध भी हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। बस इन सभी चीज़ों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। अब जो ड्राई फ्रूट्स को हमने भून कर रखा हुआ था, वो हमें इसमें ऐड करना है। इसी के साथ जो सेवैया को हमने सेक कर रखा हुआ था, वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। और बस इन सभी को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसको मीठा बनाने के लिए आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शंस है। या तो आप इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो इसके अंदर कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने आज यहाँ पर कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया हुआ है। कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल करने से मिठास तो आती है sheer khurma के अंदर, साथ ही साथ उसका जो टेक्सचर है वो भी एकदम ही रिच और क्रीमी बनता है। और इसमें कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल करने से ना आपका काफ़ी सारा टाइम भी बच जाता है। तो हो सके तो आप भी यहाँ पर कंडेंस मिल्क का ही इस्तेमाल करिएगा। और अगर आपको ये जानना हो कि घर पर कंडेंस मिल्क कैसे बनाया जाता है तो उसकी रेसिपी मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की हुई है। अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं उस वीडियो के लिंक आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगा। मैंने यहाँ पर एक कप कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया हुआ है। आपको इस sheer khurma को कितना मीठा बनाना है उस अनुसार आप कंडेंस मिल्क या फिर चीनी की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब बस इन सभी को एक बार मिक्स कर लेंगे और फिर हमें इस sheer khurma को स्लो या फिर मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 10 मिनट के लिए पकाना है। ऐसा करने से जो सेवैया है वो अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएगी। एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखेगा कि आप इसे बीच बीच में चलाते भी रहिएगा। चलिए इसको पकाए हुए तकरीबन 10 मिनट हो चुकी है। तो अब सबसे आखिर में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथा छोटी चम्मच जितना इलायची पाउडर यानी कि कार्डमम पाउडर। इलायची पाउडर का इस्तेमाल करने से इसमें बहुत ही बढ़िया सी खुशबू और टेस्ट आता है, तो इसका आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। अगर आपको इलायची पाउडर का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हो। sheer khurma को आप गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हो, रूम टेम्परेचर पर भी इसको सर्व किया जा सकता है, या फिर इसे फ्रिज में रखने के बाद आप इसे थोड़ा सा ठंडा करके भी सर्व कर सकते हो। तो लीजिए, ये हमारा बहुत ही आसानी से बनने वाला और एकदम टेस्टी sheer khurma बनकर रेडी हो चुका है। इसका टेक्सचर आप देखिए कितना क्रीमी बना हुआ है और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट बना था। तो एक बार प्लीज़ आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।